अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं ambade ka aachar। ये अचार आठ दस दिन रख के हम खा सकते। चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए मैं ले ली ambade ki bhaji पाँच छः कट्टे, zeera 4 table spoon, rai 4 table spoon, मेथी, ये थोड़ी सी इमली है, इमली को ले लिए। ये 2 table spoon चने की दाल, 2 table spoon maash की दाल, ये 15 से 20 laal mirch, एक ये अदरक लहसुन का डल्ला है जिसे मैं छील के रख ली। अब इन मसालों को हम भून लेंगे। Rai, मेथी और zeera, इन्हें अच्छे से भून लेंगे। जब zeera भूनता तो बहुत अच्छी खुशबू आती, माशाल्लाह इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही। ये भुने गया। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने के बाद इसे ग्राइंड कर लेंगे। अब चलिए हम इसमें डालते हैं तेल। तेल गरम होने के बाद हम इसमें डालेंगे maash की दाल। ये maash की दाल तल के हम निकाल लेंगे। थोड़ा लाल होने के बाद इसे हम निकाल लेंगे। देखिए ये बहुत मज़ेदार अचार बनता और इसे 8 से 10 दिन हम लोग स्टोर करके खा सकते हैं। Maash की दाल निकाल ली मैं। अब इसमें हम डाल दिए चने की दाल। इसे भी थोड़ा लाल होने तक तल लेंगे। देखिए ये लाल होना शुरू हो गई। अब हम इसे स्टोव ऑफ कर देंगे और इस दाल को भी हम निकाल लेंगे। स्टोव ऑफ कर देंगे, नहीं तो ये दाल जल जाती, निकालने तक जल जाती, इसीलिए स्टोव ऑफ कर दीजिए। अब उसी तेल में हम डालेंगे laal mirch। ये laal mirch को बीच में से मैं तोड़ ली, नहीं तो ये तेल में फट जाते। ये देखिए ये भी अब हो गए, थोड़ा लाल होने तक ही इसे तलें। अब इसे भी हम निकाल लेंगे। अब इसी तेल में हम डाल देंगे ambade ki bhaji। ये धो के मैं रख ली थी अच्छे 3-4 पानी से। अब ये भाजी को हम इसमें डाल के फुल फ्लेम पे हिलाते रहेंगे।
इसमें मैं इमली भी डाल दी। चलिए अब हम इसे अच्छे से हिलाते रहेंगे जब तक कि इसका पूरा पानी सूख नहीं जाता। ये देखिए, ये पक्के कम हो रही, ऐसी चमचे से हिलाते रहेंगे। इसे बनने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। ये देखिए, ये पक रही है। इसे अच्छा पूरा पानी सूखने तक हिलाते रहें। अब इसमें हम डालेंगे वन teaspoon नमक। नमक इसी स्टेज पे डालें ताकि भाजी में अच्छा मिल जाए नमक। अगर ज़रूरत पड़ी तो हम फिर बाद में नमक डालेंगे, एक साथ पूरा नमक नहीं डालेंगे। ये देखिए, अब ये पानी सूखना शुरू हो गया इसका। अब देखिए आप, ये कितनी थोड़ी हो गई भाजी। इसे ऐसे ही <clears throat> मिलाते रहें जब तक कि पूरा पानी इसका सूख ना जाए। इसे सूखने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, बहुत जल्दी ये सूख जाती। देखिए आप देखिए, ये पानी सूख के भाजी बिल्कुल थोड़ी हो गई। अब ये इसे हम ठंडा कर लेंगे। देखिए ये हो गई ऑलमोस्ट तकरीबन तकरीबन। इसे हम अब ठंडा होने के लिए रख देंगे। देखिए ये और एकदम पानी इसमें बिल्कुल पानी नहीं है। अब इसे ठंडा कर लेंगे। चलिए जब तक ये ठंडा होता हम इसमें ज़ीरा बघार लेंगे। इसको ठंडे होने के लिए रख दी मैं। इसमें ज़ीरा डालेंगे। ज़ीरा थोड़ा लाल होते ही, ये देखिए लाल हो रहा, ज़्यादा काला ना करें ज़ीरे को, जैसे सुनहरी कलर ज़ीरे का आए। हम स्टोव की फ्लेम ऑफ कर देंगे। देखिए ज़ीरा लाल हो गया।
अब हम इसमें डालेंगे लहसुन का पिसा हुआ पेस्ट, दरदरा लहसुन। जो लहसुन लेके हम रखे थे, उसका पेस्ट हम डाल देंगे। ये फ्लेम ऑफ़ है। ऑफ़ फ्लेम पर ही मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। माशाल्लाह लहसुन की बहुत अच्छी खुशबू आ रही। अच्छे से इसे एक मिनट तक मिक्स कर लें। फिर जो <clears throat> ambade ki bhaji थी, वो हम पीस लिए ठंडी होने के बाद, उस भाजी को हम इसमें डाल देंगे। देखिए, पूरी अच्छी जार में से निकाल के डाल के मिक्स कर लेंगे। और हम इसमें जो मिर्ची का, मिर्ची तल के रखे थे लाल मिर्च, उसका पेस्ट भी डाल देंगे। उसे भी पीस लेना था। वो डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हम इसमें डालेंगे जो भाजी लगी हुई थी ग्राइंडर को, वो पूरी मैं इसमें डाल दी। अब स्टोव की फ्लेम हम ऑन कर लिए। ये जो दाल हम तल के रखे थे, उस दाल को भी इसमें मिक्स कर लेंगे। अचार में तेल थोड़ा ज़्यादा ही रहता तो अचार ख़राब नहीं होता। और जो ड्राई मसाले थे, ज़ीरा, राई, मेथी, उन्हें भी हम इसमें डाल के लो फ्लेम पे अच्छे से पका लेंगे। मेरी रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके बताएँ मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। इसमें थोड़ा और नमक लगता, इसलिए मैं थोड़ा नमक डाल रही हूँ। नमक हमेशा चक्कर ही डालें। ये देखिए, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अचार अपना ऑयल छोड़ दिया। मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। ये देखिए, अचार अपना तेल छोड़ दिया। माशाल्लाह, इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही। आप लोग ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए, आप ये ठंडा होने के बाद देख सकते अचार अपना ऑयल कैसा छोड़ दिया। चलिए अब हम इसे डिश आउट करते हैं। माशाल्लाह, इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। आप लोग ज़रूर ट्राई करें। अब हमारी रेसिपी मुकम्मल हुई।
देखिए, ये हमारा Ambade ka aachar बनके तैयार हो गया। इसे दस दिन तक अच्छा स्टोर कर सकते आप। तेल रहता है, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होता। ज़रूर ट्राई करें।